Good evening students, welcome to Doubtnut. स्वागत है आप सबका doubtnut की लाइफ SOCIAL SCIENCE की क्लासेस में। मैं हूं अनुष्या, आपकी SOCIAL SCIENCE टीचर। एंड कैसे हैं मेरे सारे स्टूडेंट्स? आई होप आप सब ठीक हो एंड अच्छे से पढ़ रहे हो। हम लेक्चर 2 कर रहे हैं आज, सो आई ऑल्सो होप कि लेक्चर 1 आपने अच्छे से देख लिया है एंड अपने सारे डाउट्स को क्लियर कर लिया है। ओके, सो चैप्टर हमारा चल रहा है GROWING UP AS BOYS AND GIRLS, ठीक है। सो ड्यूरिंग आवर चाइल्डहुड, ठीक है, ड्यू टू जेंडर्स हमने अलग-अलग चीज़ों को टॉलरेट करा, ओके, हमारे साथ अलग-अलग अपब्रिंगिंग हुई है, ठीक है। सो सोसाइटी बॉयज़ को अलग नज़रिए से देखती है, ठीक है, एंड गर्ल्स के लिए अलग सेट ऑफ रूल्स, अलग नज़रिया बना रखा है, ठीक है। तो ये जो अलग पॉइंट ऑफ व्यू है जो सोसाइटी ने क्रिएट कर रखा है, उस अलग पॉइंट ऑफ व्यू को हम इस चैप्टर में समझने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, चलो तो क्लास स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा क्विज, ठीक है, ताकि आपको भी आइडिया लग जाए, मुझे भी आइडिया लग जाए कि मेरे स्टूडेंट्स कितना पढ़ रहे हैं। ओके, चलो तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, आराम से सोच समझ कर करना इस क्वेश्चन को। ओके, रीड कर लेना पहले क्वेश्चन को, ठीक है, एक दो बार कामली रीड करो। आई नो टाइम लिमिट होता है आपके पास, पर आराम से रीड करो, ऑप्शंस को देखो, जल्दबाजी में नहीं करना, ठीक है। काफ़ी, काफ़ी बार क्या होता है, हम टाइमर देख के डर जाते हैं एंड जल्दबाजी में कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके, सो चलो अब क्विज स्टार्ट करते हैं। First question, which of the following geographical factors affect population density of an area? इनमें से कौन से फैक्टर्स की वजह से पॉपुलेशन किसी एरिया का बढ़ सकता है? Option A climate, option B soil, option C water, option D all of these. Next question, which of the following is a step of water cycle? इनमें से कौन सा स्टेप वाटर साइकिल में आता है? Option A evaporation, option B condensation, option C precipitation, option D all of the above. चलो जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं इन क्वेश्चन को। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन से रीजंस के वजह से किसी एरिया में पॉपुलेशन ज़्यादा हो सकता है या कम भी हो सकता है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या है? क्लाइमेट।
ठीक है, तो नॉर्मली ऐसे एरियाज जहाँ पे क्लाइमेट प्लेजेंट होते हैं, प्लेजेंट मतलब अच्छा क्लाइमेट होता है, ना बहुत ज़्यादा गर्मी ना ही बहुत ज़्यादा ठंड, ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा बारिश हो रही हो या ड्राई, ऐसा कुछ नहीं, प्लेजेंट, ठीक है। तो ऐसे एरियाज में पॉपुलेशन ज़्यादा होती है, ठीक है। आप खुद भी थोड़ा सोच के देखो कि अगर आपको ऑप्शन मिले तो आप ऑब्वियसली ऐसी जगह पर रहना पसंद करोगे जहाँ का क्लाइमेट अच्छा रहता हो, है ना। सो, ऐसे एरियाज जहाँ पे क्लाइमेट एक्सट्रीम होते हैं, ठीक है, मान लो बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है या फिर बहुत ही ज़्यादा ठंड होती है, ऐसे एरियाज में जनरली पॉपुलेशन कम होता है, ठीक है। एक दो दिन के लिए तो रहने के लिए हमें लगता है सही है, वहाँ जाके देखना चाहिए, बट अगर परमानेंटली रहना हो तो वहाँ पे पॉपुलेशन कम होती है। ओके, सो क्लाइमेट सही है। सॉइल, ऐसा कोई एरिया जहाँ पे सॉइल की क्वालिटी अच्छी ना हो, ठीक है, तो वहाँ पे एग्रीकल्चर नहीं हो पाएगा। एंड किसी भी एरिया को सरवाइव करने के लिए एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ऐसा कोई एरिया जहाँ पे फार्मिंग अच्छे से नहीं हो सकती, वहाँ पर भी पॉपुलेशन कम होगा। ओके, ऑप्शन बी भी राइट है। वाटर, देखो पानी के बिना तो एक दिन भी इमेजिन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है ना। सो ऑब्वियसली अगर हमें परमानेंटली कहीं सेटल होना हो तो हम किसी ऐसे एरिया में जाएंगे जहां पानी की कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है, अच्छा पानी मिलता हो, हम्म, रेगुलरली मिलता हो, ओके, एंड क्वांटिटी का भी कोई इशू ना हो, हम ऐसे एरिया में रहना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। तो सी ऑप्शन भी सही है। अगर तीनों ऑप्शन सही हैं तो राइट आंसर है option D, all of these. Okay, next question, इनमें से कौन से स्टेप हमें वाटर साइकिल में दिख जाता है? ठीक है, वाटर साइकिल में क्या होता है, पानी होता है, ओके, इसके ऊपर हीट पड़ता है सबसे पहले तो, ठीक है, सनलाइट या हीट के वजह से जो वाटर होता है वो अपना स्टेट चेंज करता है, ठीक है, लिक्विड होता है वाटर, फिर वो स्टेट चेंज करके गैशियस बन जाता है, वाटर वेपर बन जाता है एंड ऊपर की तरफ जाता है। इस प्रोसेस को हम इवेपोरेशन कहते हैं। ओके, नेक्स्ट, ऊपर जाने के बाद ये जो गैस है, गैसियस स्टेट है वाटर का, ये फिर से बदलकर लिक्विड बन जाता है। ओके, एंड थोड़े टाइम के बाद ये फिर से साइकिल कंप्लीट कर कर नीचे आ जाता है in the form of rainfall, जिसे हम प्रेसिपिटेशन भी कहते हैं। तो कंडेंसेशन, प्रेसिपिटेशन, ये दोनों भी वाटर साइकिल का ही पार्ट है। सो अगेन तीनों ऑप्शंस राइट हैं। सो राइट आंसर क्या हो जाएगा, option D, all of the above. Okay, so ये आपका क्विज था, ये आपके प्रीवियस लेक्चर्स में से था। सो जिन भी बच्चों के आंसर्स राइट हैं, वेरी गुड, मतलब आप पीछे का भी साथ-साथ रिवाइज करते हुए आ रहे हो, बहुत ही अच्छी बात है। अगर गलत हो गया है तो डीमोटिवेट नहीं होना है। अब गलत हो, हो भी गया तो अब तो अब आपको समझ आ ही गया होगा राइट आंसर, तो अब आपको कोशिश करना है कि नेक्स्ट टाइम तक आप इस कॉन्सेप्ट को याद रखो। ओके, चलो तो स्टार्ट करने से पहले जल्दी से रिकैप कर लेते हैं कि लास्ट क्लास में हमने क्या-क्या कवर करा था, ठीक है। सो, हमने क्या करा, हमने एक केस study करा था, ठीक है। केस study में हमने समझा कि कैसे एक चाइल्ड थी, एक स्टूडेंट थी, ठीक है, वो अपने मदर की रिस्पेक्ट नहीं करती थी जस्ट बिकॉज उनकी मदर हाउसवाइफ थी, ठीक है। एंड कैसे लोग ऐसे कहा करते थे कि ये कोई काम नहीं करती है, ये तो हाउसवाइफ है, है ना। एंड केस study में एक दिन फिर मदर कहती हैं कि अच्छा, अगर आपको लगता है कि मेरा कोई काम नहीं है तो मैं एक दिन कुछ काम नहीं करूंगी, ओके। एंड फिर फैमिली सडनली रियलाइज करती है कि कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हाउस का काम कोई करे, ठीक है, हाउस को मैनेज करना कितना मुश्किल होता है, ये एक्चुअल जॉब में जाने से भी बहुत बड़ा मुश्किल काम होता है ये, ठीक है। सो ये केस study हमने वैल्यू ऑफ होमवर्क के साथ, हाउस वर्क के साथ लिंक करा था कि कैसे हाउस वर्क एक बहुत ही डिफिकल्ट टास्क है एंड इसे मैनेज करना बहुत ही टफ जॉब है, ये हमने डिस्कस करा, ठीक है। फिर हमने दो और केस स्टडीज करी, समोआ आइलैंड के बारे में हमने बात करी, ठीक है, कि कैसे इस आइलैंड में सिस्टम थोड़ा यूनिक है, ठीक है। काफ़ी यंग एज में ही पेरेंट्स अपने बच्चों का ध्यान रखना छोड़ देते हैं, ठीक है। क्या होता है, जो बाकी यंग बच्चे होते हैं इस आइलैंड में वो छोटे-छोटे बच्चों का ध्यान रखते हैं, उन्हें तरह-तरह की चीज़ें सिखाते हैं, क्योंकि वहाँ पर स्कूल का कोई सिस्टम नहीं है, ठीक है। तो ये लोग अडल्ट्स के थ्रू सीखते हैं, पेरेंट्स के थ्रू थोड़ा बहुत सीखते हैं, एंड बाकी चीज़ें जो उनके बड़े सिबलिंग्स हैं या फिर सोसाइटी में कोई बड़ा सा थोड़ा बच्चा है तो वो सिखाते हैं, ठीक है। हमारे सोसाइटी के कंटेक्स्ट में अगर हम कहते हैं कि ये बच्चा बड़ा हो गया तो हम टीनेजर या फिर 18 इयर्स ओल्ड ऐसे सोचते हैं, पर इस केस study में ऐसा था कि 5 ईयर ओल्ड बच्चे को ही कहा जा रहा था कि वो थोड़ा बड़ा है तो वो बाकी बच्चों का ध्यान रखता है। सो ये हमने डिस्कस करा। इसमें अगर हम थोड़ा और डिटेल में जाएं, ठीक है, बॉयज़ एंड गर्ल्स को अलग कैटेगरी में डालकर के अगर समझें तो फिशिंग बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट ऑक्यूपेशन था इस आइलैंड में, ठीक है। बॉयज़ को फिशिंग करना 9 इयर्स के एज में ही अलाउ कर देते थे, ऐसा मानते थे कि 9 इयर्स के एज में ही ये काफ़ी बड़े हो जाते हैं, ठीक है। गर्ल्स को फिशिंग करना 14, ऑलमोस्ट 14 या इसके आसपास एज में अलाउ करते थे, ठीक है। तब तक गर्ल्स से कहा जाता था कि आपका काम यही है कि घर की चीज़ों को सीखो, घर में काम करना सीखो एंड बाकी बच्चों का ध्यान रखो, ठीक है। सो ये हमने देखा। उसके बाद हम अपने इंडिया में आ गए, मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश में हमने काफ़ी साल पहले की बात करी कि कैसे आ, क्लास 6 तक तो बॉयज़ एंड गर्ल्स साथ में पढ़ते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्लास से क्या होता था, गर्ल्स के लिए अलग स्कूल हो जाता था, बॉयज़ के लिए अलग स्कूल हो जाता था एंड इन स्कूल्स को भी अलग तरीके से बना रखा था। हम्म, गर्ल्स के स्कूल में क्या होता था, जैसे ये आपका स्कूल है तो बीच में प्लेग्राउंड होता था, ठीक है, यहाँ पे जो एरिया मैंने शेड कर दिया है। बाकी एरिया में आसपास स्कूल होता था तो अगर लड़कियाँ बीच में जाकर खेलती थी तो कोई देख नहीं पाता था, ठीक है। तो एकदम ऐसा लगता था कि बीच में एक जेल सा बना रखा है, वहाँ पर लड़कियाँ खेल रही हैं। बॉयज़ के में ऐसा कुछ नहीं था, जैसे आजकल के स्कूल में नॉर्मल होता है, स्कूल है साइड में ही प्लेग्राउंड लगा हुआ है, तो बॉयज़ वैसे खेलते थे। स्कूल ख़त्म होते ही लड़कियाँ लाइन बनाकर, ठीक है, जल्दी जल्दी अपने घर जाती थी, ओके। जबकि बॉयज़ वो लोग आराम से जाते थे, ठीक है। गर्ल्स के लिए रोड बस एक तरीका है जिससे वो जल्दी घर जा सकती हैं, बट बॉयज़ रोड में आराम से खड़े रहते हैं, ठीक है, कुछ काम नहीं करते कुछ बॉयज़ तो, एंड कुछ लोग साइकिल करते हुए आराम से ट्रिक्स करते हुए जाते हैं, ओके। ये आपके एन सी ई आर टी के ही वर्ड्स हैं। सो ऐसा नहीं सोचना कि हमारे यहाँ तो ऐसा नहीं होता, मैम ये क्या बोल रही हैं, हम एन सी ई आर टी के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ रहे हैं चीज़ों को कि उस टाइम की सोसाइटी में क्या चलता था। तो बॉयज़ कई बार स्ट्रीट में आइडल खड़े होते थे, ठीक है, एक दूसरे से बात कर रहे होते थे, साइकिल चला रहे होते थे, ठीक है। बट गर्ल्स को ये सब करना अलाउड नहीं था। उनसे कहते थे कि अगर तुम्हें रोड से घर आना भी है तो भी तुम ग्रुप में चलो, ठीक है। तो इसका मेन रीज़न ये भी था कि लोगों को डर लगता था कि गर्ल्स हैं, अ, इनके साथ कोई एक्सीडेंट ना हो जाए, ठीक है, कोई इन्हें परेशान ना करे रास्ते में, तो इस वजह से भी ये सब होता था, ओके। सो ये सारी चीज़ें हम अपने लास्ट क्लास में कवर कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, Lives Of Domestic Workers. तो आज हम डोमेस्टिक वर्कर्स के बारे में समझेंगे, ठीक है। डोमेस्टिक वर्कर्स मतलब घर पर कई बार हम, अ, लोगों को बुलाते हैं हेल्प करने के लिए, क्लीनिंग करने के लिए या फिर किसी और काम के लिए, तो उन्हें हम डोमेस्टिक वर्कर्स कहते हैं, जो हाउस में हमारी हेल्प करते हैं ताकि हमारा काम थोड़ा इजी हो जाए, ठीक है। तो हमने हरमीत की स्टोरी डिस्कस करी थी ना लास्ट क्लास में कि कैसे वो अपने मदर्स को, अ, अगर मदर हाउस वाइफ है तो रिस्पेक्ट नहीं किया जा रहा था, ये ब-, हमने डिस्कस करा था। तो उसी घर की कहानी के थ्रू हम समझ रहे हैं अब आगे की कहानी। A lot of work was done by Mangala, ठीक है, वहाँ पे मंगला एक डोमेस्टिक हेल्पर थी। Many homes particularly in towns and cities, तो काफ़ी सारे टाउन्स में, काफ़ी सारे सिटीज़ में क्या करा जाता है, डोमेस्टिक वर्कर्स को रखा जाता है घर पर ताकि वो हेल्प, हेल्प कर पाएँ, तरह तरह के काम कर पाएँ, जैसे कि क्लीनिंग, वॉशिंग क्लोथ्स, कपड़े धोना, ठीक है, डिशेस करना, कुकिंग। और कई बार जब पेरेंट्स दोनों ही वर्किंग होते हैं तो फिर कह देते हैं कि बच्चों का ध्यान रखने के लिए आप आ जाओ, ठीक है। तो इन सारे कामों के लिए उन्हें बुलाया जाता है। Most domestic workers are women, mostly जो भी डोमेस्टिक वर्कर्स आती हैं वो विमेन होती हैं, ठीक है। कभी-कभी छोटे बच्चे, ठीक है, यंग बॉयज या फिर गर्ल्स, वो लोग भी आ जाते हैं काम करने के लिए। अगर हम इनके सैलरी, वेजेस के बारे में बात करें तो बहुत कम पैसे कमा पाते हैं ये लोग।
इसका मेन रीजन क्या है, ठीक है, ये पॉइंट ध्यान से सुनना है, क्या पता मैं आज, आज के आपके क्विज में डाल दूँ। मेन रीजन क्या है जिसके वजह से इन्हें कम पैसे दिए जाते हैं, इनके काम की ज़्यादा वैल्यू नहीं की जाती सोसाइटी में, ठीक है। सोसाइटी में एक ऐसा थिंकिंग है कि इनका जो काम है ये तो इसमें ज़्यादा वैल्यू नहीं है, तो इस वजह से इन्हें कम वेजेस दी जाती हैं, ठीक है। और डोमेस्टिक वर्कर्स डे, देखो एक तरफ हम ऐसा सोचते हैं कि कोई वैल्यू नहीं है, ये कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, बट अगर हम किसी डोमेस्टिक वर्कर के डे के बारे में डिस्कस करें तो कई बार इन्हें सुबह सुबह पाँच बजे उठना पड़ जाता है, ठीक है। एंड रात को कई बार इनका काम लेट नाइट बारह बजे, मिड नाइट ऐसे टाइम पर ख़त्म होता है, ठीक है। Despite the hard work they do, इतनी मेहनत करते हैं ये लोग, ठीक है, फिर भी सोसाइटी से इन्हें रिस्पेक्ट नहीं मिलता, ठीक है। एंड सेकेंडली इन्हें सैलरी भी उस हिसाब से, वेजेस भी इन्हें उस हिसाब से नहीं मिल पा रहे हैं। This is what a domestic worker had to say. So एक कोटेशन है जो एक डोमेस्टिक वर्कर ने कहा, my first job was with a rich family. वो, वो मेड, अ, वो डोमेस्टिक वर्कर बता रही हैं कि उनका जो फर्स्ट जॉब था वो एक रिच फैमिली के साथ था, ठीक है। एक बहुत ही रिच फैमिली थी जो थ्री स्टोरीड हाउस में रहती थी, मतलब एक बड़े घर में रहती थी। बट वहाँ पे जो ओनर थी हाउस की वो बहुत चीखती थी डोमेस्टिक वर्कर के ऊपर, ठीक है। तो बहुत चीखती थी उनके ऊपर और बहुत ज़्यादा काम करवाती थी उनसे। There were two other girls who did the cleaning. तो इनके अलावा भी और दो लड़कियां थी वहाँ पर जो डोमेस्टिक हेल्प थी, जो हेल्प करती थी उनकी। एंड उनका डे कब स्टार्ट होता था, सुबह सुबह पाँच बजे इन्हें काम पर लग जाना होता था, ठीक है। फॉर ब्रेकफास्ट, तो सुबह पाँच बजे से ये काम करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। उन्हें सुबह ब्रेकफास्ट में क्या मिलता था, अ कप ऑफ टी, ठीक है, एक कप चाय एंड टू ड्राई रोटीज, ठीक है, टू ड्राई रोटीज मिलते थे, ठीक है। टू से अगर एक्स्ट्रा मांग लिया तो नहीं मिलता था, थर्ड रोटी इन्हें नहीं दिया जाता था, ठीक है। इन द इवनिंग, शाम को जब ये डोमेस्टिक हेल्पर कुकिंग करती थी तो ये क्या करती थी, कई बार अपने जो बाकी दो उनके कलीग्स हैं उनके लिए भी वो कुकिंग कर लेती थी, एक एक्स्ट्रा रोटी बना लेती थी। एंड कई बार अगर मौका मिलता था तो वो अपने लिए भी कुछ एक्स्ट्रा बना लेती थी, ठीक है। ऐसा इन्हें मजबूरी में करना पड़ता था क्योंकि ये लोग सुबह सुबह उठकर बहुत ज़्यादा काम करते थे एंड उन्हें बहुत ज़्यादा भूख भी लगती थी इतना काम करने के बाद, बट अनफॉर्चुनेटली अगर वो थर्ड रोटी मांगते थे तो उन्हें नहीं दिया जाता था, ठीक है। नेक्स्ट, उन्हें घर के अंदर चप्पल पहनना अलाउड नहीं था, ठीक है, स्लिपर्स पहनना अलाउड नहीं था। We could not wear chappals in the house, okay. In the winter, winter season में क्या होता था, फ्लोर बहुत कोल्ड हो जाता है विंटर सीजन में, तो इनके फीट स्वेल अप हो जाते हैं एंड बहुत ज़्यादा हर्ट करते थे इनके फीट, बट फिर भी इन्हें अलाउ नहीं किया जाता था।
Did we not work all day? Did we not deserve to be treated with some respect? So ये पूछ रही हैं कि हम तो पूरा पूरा दिन काम करते हैं, ठीक है, पूरा पूरा दिन अच्छे से काम करते हैं, फिर भी हमें कोई रिस्पेक्ट ज़्यादा देता नहीं है, ठीक है। In fact what we commonly term as house work actually involves many different task, ठीक है। ऐसा कहा जा रहा है कि जो चीज़ हम कॉमनली ऐसे बोलकर छोड़ देते हैं कि ये तो घर के काम है, इजीली हो जाएंगे, अगर आप उन्हें करने बैठोगे एक दिन तो आपको पता चलेगा कि वो कितना टफ काम है। Okay, a number of these task require heavy physical work. इनमें से कुछ काम ऐसे हैं जिनमें बहुत ज़्यादा फिजिकल वर्क लगता है, ठीक है, बहुत मेहनत लगती है वो काम करने में। In both rural and urban areas, जैसे फॉर एग्जांपल काफ़ी एरियाज ऐसे हैं जहाँ पर women and girls have to fetch water, जहाँ पे लड़कियों को बहुत दूर जाना पड़ता है, ठीक है, रिवर के पास जाते हैं और वहाँ से पानी भरकर उन्हें घर तक लाना होता है, तो बहुत ज़्यादा फिजिकली उन्हें काम करना पड़ जाता है। इन रूरल एरियाज अगर हम गांव की बात करें तो वहाँ की विमेन एंड गर्ल्स बहुत भारी सामान उठाती हैं, जैसे फायरवुड, ठीक है, हैवी लोड्स, ये सब उठाकर वो काम करती हैं। टास्क लाइक वॉशिंग क्लोथ्स, ठीक है, अगर कपड़े धोने हैं, घर साफ करना है, ठीक है, स्वीपिंग करना है, इन सब में भी बहुत मेहनत लगती है। ओके, बेंडिंग, लिफ्टिंग, कैरिंग, ये सब चीज़ें करना पड़ता है ये करने के लिए। मैनी चोर्स लाइक कुकिंग, ठीक है, अगर कुकिंग करना है तो क्या करना पड़ता है, बहुत सारे काफ़ी घंटों तक किचन में खड़ा रहना पड़ता है, ठीक है, स्टव, हॉट स्टव के सामने। सो डेली लाइफ में जो भी विमेन, जो भी आपकी मदर्स, ठीक है, काम करती हैं, हमें देखने में लगता है कि अरे ये तो कुछ भी नहीं है, बट किसी दिन अगर आप करोगे तो आपको रियलाइज हो जाएगा, एक दिन में ही पता चल जाएगा कि कितना मुश्किल होता है ये सब, ठीक है। The work women do is strenuous and physically demanding, ठीक है। हैरानी की बात यह है कि विमेन जो डेली बेसिस में काम करती हैं उनमें बहुत फिजिकल फोर्स लगता है, ठीक है, चीज़ें उठाना, ठीक है, लिफ्ट करना, ये सब। एंड हम लोग सोसाइटी में क्या करते हैं, नॉर्मली स्ट्रेंथ को, ये जो वर्ड है स्ट्रेंथ, हम इस वर्ड को मैन के लिए यूज करते हैं। Okay, words that we normally associate with men. Okay, another aspect of housework and care giving that we do not recognize is that it is very time consuming. ठीक है, एक और चीज जो हम भूल जाते हैं जब हम कहते हैं कि घर के काम है ये, तो एक और चीज है इसमें कि ये ऐसे काम जनरली बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, ठीक है। आप ये काम करने बैठोगे, खाना बना बनाओगे अगर किसी दिन, तो आपको पता चलेगा ऐसा नहीं है कि पूरा डिश पाँच मिनट में तैयार हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है। इनफैक्ट अगर आप ऐड करोगे कि एक वुमेन घर पे कितना काम करती हैं, ठीक है, इसके अलावा मान लो ऑफिस जाती हैं या कुछ और काम करती हैं, and the work women do outside, तो आपको ये पता चलेगा कि जनरली विमेन के पास इतना टाइम नहीं बचता कि वो अपने आप के लिए कुछ काम कर पाए। ओके, मेन के पास on the other hand may be बच जाता हो, बट विमेन के पास जनरली ये सब लीजर टाइम करने का टाइम ज़्यादा नहीं बचता है। Okay, women's work and equality, अब हम समझेंगे विमेन कैसे काम करती हैं एंड इक्वालिटी के बारे में। ओके, इक्वालिटी मतलब बराबरी। As we have seen, the low value attached to women's household and caregiving work is not an individual or family matter. ठीक है, therefore it has to be dealt with some actions. तो कह रहे हैं कि इस चैप्टर में कहा जा रहा है कि ये जो विमेन का मैटर है कि विमेन को इक्वालिटी नहीं मिलती, तो ये ऐसा नहीं है कि बस किसी एक फैमिली में हो रहा है, ये हम इन जनरल सोसाइटी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। ओके, सो अगेन मैं बीच-बीच में आपको इस चैप्टर के याद दिला रही हूँ, ऐसा नहीं सोचना कि हमारे यहाँ तो नहीं होता, हमारे सोसाइटी में तो नहीं होता। ऑफन हम सोचते हैं कि हमारी अपब्रिंगिंग जैसे हुई है वैसे ही बाकी सबकी भी अपब्रिंगिंग रही होगी, बट ऐसा नहीं होता है। सोसाइटी में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हमें पता नहीं लग पाती हैं। Okay, as we know equality is an important principle of our constitution. हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें इक्वालिटी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। ओके, आर्टिकल 14, आर्टिकल 14 में ये कहा जाता है कि इक्वालिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, हम हर एक सिटीजन को, इंडिया के हर एक सिटीजन को इक्वली ट्रीट करेंगे एंड इस वजह से ये जो इक्वालिटी है ये हमें जेंडर में भी मिलना चाहिए। ठीक है, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि चाहे कोई मेल हो, चाहे कोई फीमेल हो या कोई भी जेंडर के हो, हम सबको इक्वली ट्रीट करेंगे। Okay, for example it recognise that burden of child care and housework falls on women and girls. This naturally has an impact on whether girls can attend school. एक और एग्जाम्पल के थ्रू हम इसे समझते हैं। नेचुरली ये जो काम होता है कि घर के काम करने हैं, बच्चों का ध्यान रखना है, ये सब most of the time society लड़कियों के ऊपर डाल देती है, है ना, विमेन के ऊपर डाल देते हैं। इनफैक्ट अगर आप अपने सोसाइटी में भी देखोगे तो काफ़ी कम ऐसे फैमिलीज में होगा कि फादर बच्चों का भी ध्यान रख रहे हैं, घर का भी काम कर रहे हैं एंड ऑफिस भी जा रहे हैं। मोस्टली मदर्स ही करती हैं ऐसा। ठीक है, तो इस वजह से क्या होता है, ऐसा बहुत कम होता है कि गर्ल्स कैन अटेंड स्कूल। इतना काम होता है लड़कियों के पास कि बहुत कम सोसाइटीज में लड़कियों को स्कूल भेजा जाता है। ठीक है, सो इस सोसाइटी एक तरीके से ये भी डिसाइड कर रही है कि लड़कियाँ स्कूल जाएँगी या नहीं जाएँगी। ओके, या फिर वो अपने जॉब्स एंड करियर्स को परस्यू करेंगी या नहीं करेंगी। ठीक है, तो गवर्नमेंट ने ये चीज़ नोट करी कि ऐसा हो रहा है सोसाइटी में एंड गवर्नमेंट ने सोचा कि हम कुछ स्टेप्स लेंगे ताकि हम गर्ल चाइल्ड को प्रमोट कर सकें।
तो इसी कैटेगरी में आ जाता है। गवर्नमेंट ने क्या सेटअप करा, नाम याद रखो, आंगनवाड़ी, ठीक है। आंगनवाड़ी मतलब चाइल्ड केयर सेंटर, ठीक है। काफी सारे गाँव में जाके आंगनवाड़ी सेटअप करा। The government has passed laws that make it mandatory for organization to have more than 30 women employees, ठीक है। गवर्नमेंट ने एक लॉ ऐसा पास करा है जो कि ऑर्गेनाइजेशन से कह देता है कि ये मैंडेटरी है, ठीक है, कि मोर देन 30 विमेन एम्प्लॉइज होनी चाहिए क्रेच फैसिलिटीज में, ठीक है। इस वजह से क्या होता है, अगर विमेन अपने बच्चों को चाइल्ड केयर सेंटर में भेज पाएँगी, क्रेच सर्विसेज फैसिलिटीज में डाल पाएँगी, तो वो लोग इजीली जॉब भी कर पाएँगी, थोड़ा इजी हो जाएगा उनके लिए जॉब भी करना और घर को भी संभालना, ठीक है। इसके अलावा हमारे गवर्नमेंट ने क्या करा, बहुत सारी स्कीम्स स्टार्ट करें, ओके, ताकि लड़कियों को प्रमोट, एंकरेज करा जा सके, ठीक है। सो एक है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। की ऑब्जेक्टिव क्या है इस स्कीम का? To save the girl child from social ill such as abortions and advance the education of girl. तो जनरली सोसाइटी में, अगेन नॉर्मली सोसाइटी में क्या होता था कि अगर पेरेंट्स को पता चल जाता है कि गर्ल चाइल्ड होने वाला है, ठीक है, तो ये लोग अबॉर्शन करवा लेते थे, ठीक है। फीमेल फीटिसाइड भी जिसे हम कहते हैं, मतलब जनरली फैमिलीज लाइक नहीं करती थी कि उनके फैमिली में लड़कियाँ आए, ठीक है। ऐसा एक स्टिग्मा है, ऐसी एक सोच बना रखी है लोगों ने कि गर्ल चाइल्ड के थ्रू खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, एंड ज़्यादा फायदा नहीं होता। तो उस बेसिस पर उस काफ़ी ज़्यादा अबॉर्शंस होते थे, ठीक है, एंड काफ़ी बच्चों लड़कियों को स्कूल भी नहीं भेजा जाता था। तो गवर्नमेंट ने इस चीज़ को नोट करा, ठीक है, एंड इस चीज़ को ठीक करने के लिए एक स्कीम निकाला जिसे हम कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ठीक है। All over the India, throughout the country चलता है ये स्कीम, सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम है, ठीक है। की ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, ठीक है, मेन मकसद क्या है इस स्कीम का? जेंडर के बेसिस पर अबॉर्शन नहीं होना चाहिए, ठीक है, इस बेसिस पर अबॉर्शन नहीं होना चाहिए कि लड़की होने वाली है, ठीक है। ये देखना, कई बार क्या होता है बर्थ होने के बाद पता चलता है गर्ल चाइल्ड है एंड फिर उसे परेशान करने की कोशिश की जाती है, तो ये भी ये स्कीम अलाउ नहीं करता है। इस स्कीम में देखा जाता है कि जो चाइल्ड है, अगर गर्ल चाइल्ड है तो उन्हें प्रोटेक्ट करें, ठीक है। इसके अलावा लड़कियों को एंकरेज किया जाता है कि आप लोग एजुकेटेड रहो, ठीक है, एंड आप लोग स्कूल जाओ और पढ़ो। तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ मतलब बचाओ भी, सेव भी करो बेटी को एंड फिर एजुकेट भी करो, पढ़ाओ भी। नेक्स्ट स्कीम का क्या नाम है? बालिका समृद्धि योजना, ठीक है। तो ये एक स्कॉलरशिप स्कीम है इसके थ्रू क्या होता है, फाइनेंशियल सपोर्ट, मतलब पैसों के मैटर में सपोर्ट करा जाता है यंग गर्ल्स को एंड उनके मदर्स को, ठीक है, लड़कियों को, यंग गर्ल्स को एंड उनके मदर्स को, who are below the poverty line, ऐसे लोग जो पावर्टी लाइन के बिलो हैं, मतलब जो लोग पुअर हैं। तो की ऑब्जेक्टिव क्या है? To increase the marriageable age of girl, ठीक है। जनरली लड़कियों की शादी बहुत ही जल्दी करा दी जाती है, बट इस स्कीम के थ्रू हम ये कोशिश कर रहे हैं कि लड़कियों की शादी बहुत जल्दी ना हो, ठीक है, एंड हम ये देखें कि ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियाँ स्कूल ज्वाइन भी करें, ठीक है, बट ऐसा नहीं कि स्कूल ज्वाइन करा एंड एक दो साल के बाद छोड़ दिया, ज्वाइन भी करें एंड कंटिन्यू भी करें एजुकेशन को, ओके। इसमें फ़ायदे क्या-क्या हैं? Both urban and rural areas, ठीक है, both urban and rural areas में है ये। Cash benefit of rupees five hundred दिया जाएगा। अगर स्कूल अटेंड करा जा रहा है तो एनुअली स्कॉलरशिप दिया जाएगा रुपीज़ थ्री हंड्रेड का, रुपीज़ थ्री हंड्रेड से लेकर रुपीज़ थाउजेंड तक, ओके। विड्रॉल फैसिलिटी, ठीक है, जो भी बैलेंस अमाउंट है उसे विड्रॉ कर सकते हैं after the girl child turns eighteen years old and is still unmarried. तो अगर जो गर्ल चाइल्ड है वो एटीन ईयर्स ओल्ड हो जाती है एंड अगर उन्हों, अगर वो स्टिल अनमैरिड है तो उस केस में विड्रॉल फैसिलिटी दी जाएगी। तो मतलब ये स्कीम ये देख रहा है कि लड़कियों की शादी बहुत जल्दी ना हो, कम से कम एटीन ईयर्स तक तो वो मैरिड ना हो, ठीक है। नेक्स्ट है CBSE उड़ान स्कीम, ठीक है, फॉर गर्ल्स। CBSE मतलब central board of secondary education, ठीक है। CBSE और ministry of human resource development और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इन लोगों की स्कीम है ये। फोकस क्या है स्कीम का? To increase enrolment of girls in engineering and technical colleges across the India. तो इस स्कीम के थ्रू हम ये कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियों को हम एंकरेज करें कि वो इंडिया के टॉप इंजीनियरिंग और टेक्निकल कॉलेजेस को ज्वाइन करें, ओके। सो बहुत एफर्ट्स हम लगा रहे हैं ताकि हम ऐसे गर्ल्स, स्पेसिफिकली ऐसे गर्ल चाइल्ड को एंकरेज करें जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड हैं, ठीक है, जो मतलब poor society, poor section of the society को बिलोंग करते हैं, उन्हें हम इस स्कीम के थ्रू एंकरेज कर रहे हैं, ठीक है। The free course material, online research such as video study material for girl students in 11th and 12th standard. इसमें क्या करा जा रहा है? फ्री कोर्स मटेरियल दिया जा रहा है 11th and 12th standard के लिए for girl student. Virtual classes मतलब Online क्लासेस हो रहे हैं अगेन 11th एंड 12th के लिए। कांस्टेंट मॉनिटरिंग, ठीक है, बार बार देख रहे हैं कि वो गर्ल चाइल्ड कैसे पढ़ रही है, क्या रिजल्ट आ रहा है, कितने मार्क्स हैं। तो इन सारी चीज़ों के थ्रू हम ऐसे गर्ल चाइल्ड को एंकरेज करने की कोशिश कर रहे हैं, ओके।
चलो तो काफ़ी सारे टॉपिक्स को हमने समझ लिया है आज के क्लास में, डोमेस्टिक, अ, वर्कर्स के साथ कैसे ट्रीटमेंट होता है एंड हम गर्ल चाइल्ड को कैसे प्रमोट कर सकते हैं। ओके, अब हम क्या करते हैं, एक छोटा सा क्विज स्टार्ट करते हैं। रेडी हो जाओ सब लोग। ओके, आराम से सोच समझ कर आंसर करना, ठीक है। First question, why the wages of domestic work is low? Low salary क्यों मिलती है ऐसे लोगों को जो घर का काम डोमेस्टिक वर्क करते हैं? Option A, their work is not value. Option B, they do unpaid jobs. Option C, no demand for their work. Option D, none of the above. Next question, what was the purpose of setting up Anganwadi in villages? Anganwadi क्यों सेटअप करा विलेजेस में? Option A, adult education centre. Option B, child care centre. Option C, health care centre. Option D, yoga centre. इनमें से कौन सा आपको लग रहा है आंगनवाड़ी होता है? Next question, how are domestic workers treated by their employers? कैसे ट्रीटमेंट मिलती है डोमेस्टिक वर्कर्स को? Option A, they are treated well. Option B, they are given good facilities. Option C, they are often not treated well. Option D, none of the above. चलो जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं इन क्वेश्चन को। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि ऐसे लोग जो डोमेस्टिक वर्क करते हैं, घर में हेल्प करते हैं, उनकी सैलरी कम क्यों होती है? तो इसमें इस चैप्टर में हमने ये समझा ऐसा इसीलिए होता है because their work is not valued, because उनके काम को सोसाइटी ज़्यादा वैल्यू, ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं दे रही है। ओके, सो राइट आंसर है ऑप्शन ए। सेकंड, आंगनवाड़ी क्यों सेटअप करा विलेजेस में? तो ये चाइल्ड केयर सेंटर्स होते हैं, ठीक है, इसीलिए ताकि जो विमेन हैं वो अपने बच्चों को यहाँ छोड़ पाएँ, ठीक है, एंड घर को भी इजीली थोड़ा मैनेज कर पाएँ, एंड अगर वो बाहर जाती हैं काम करने के लिए तो वो काम भी इजीली कर पाएँ, इसीलिए हमने आंगनवाड़ी को सेटअप करा था। How are domestic workers treated by their employers? Domestic workers को कैसी ट्रीटमेंट दी जाती है अपने एम्प्लॉयर्स से?
They are treated very well नहीं है answer, they are given good facilities भी नहीं है, they are often not treated well. ठीक है, सो हमने केस study में भी देखा था कि कैसे एक डोमेस्टिक वर्कर कंप्लेन कर रही थी कि विंटर्स में उन्हें स्लिपर्स पहनना अलाउड नहीं होता, ठीक है, एंड उन्हें अच्छा ब्रेकफास्ट नहीं मिलता, सैलरी भी अच्छी नहीं मिलती, उन उनसे रिस्पेक्ट के साथ बात भी नहीं करी जाती। तो राइट आंसर है ऑप्शन सी। सो ये आपका क्विज था, जिन भी बच्चों के राइट आंसर्स हैं वेरी गुड। इधर उधर गलत हो गया कोई बात नहीं, हम सब यहाँ सीख ही रहे हैं, याद रखो, रिपीट मत करो इन मिस्टेक्स को, बट ओके। सो आज हम इतना ही करेंगे। नेक्स्ट क्लास से हम क्या करेंगे, एनसीईआरटी डिस्कशन। सो ये बात मैं आपको बताती भी हूँ हर एक लेक्चर की सीरीज में कि वो लेक्चर जिसमें एनसीईआरटी डिस्कशन होता है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उसमें हम एनसीईआरटी के क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो मतलब कल जो भी क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे उनमें से कुछ ना कुछ आपके पेपर में मैम या फिर सर आपके दे सकते हैं। ओके, सो कल का लेक्चर आपको मिस नहीं करना है। आज के लिए इतना ही, दैट्स इट फॉर टुडे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, take care, bye bye.